Hello friends, welcome to target and goal. Friends, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश की मिट्टियाँ और मृदा अपरदन। तो उत्तर प्रदेश में किस किस प्रकार की मृदाएँ पाई जाती हैं, उनमें कौन कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं और कौन से पोषक तत्वों की उनमें कमी है, इसके साथ साथ उनमें कौन सी फसलें अच्छी तरह से उगाई जा सकती हैं और अपरदन में किस किस तरह के अपरदन उत्तर प्रदेश की मिट्टियों को प्रभावित करते हैं। तो ये सारा कुछ आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। इसके पहले फ्रेंड्स हमने और यूपी स्पेशल के लिए वीडियो बनाए थे जिसमें हमने काफ़ी कुछ उसकी क्या इस भौतिक स्थिति है, क्या राजनीतिक परिदृश्य है उसका, ये सारा कुछ हमने उसमें देखा था। तो यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो वो भी देख लें फ्रेंड्स। और यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसमें आपको कंटिन्यू वीडियोज़ आते रहेंगे। और अगर आप हमारे इस चैनल की कोई भी कोर्स की अगर पूरी सीरीज़ देख लेते हैं तो मुझे ये विश्वास है कि आपको शायद ही कहीं से पढ़ने की आवश्यकता पड़ेगी फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं आज का जो टॉपिक है अपना, उत्तर प्रदेश की मिट्टियाँ एवं मृदा अपरदन। तो उत्तर प्रदेश की हम मिट्टी जानें इसके पहले हम जानते हैं कि मृदा क्या है। आप सब जानते हैं कि हमारी जो पृथ्वी है, पृथ्वी की जो ऊपरी सतह है, इसमें मृदा पाई जाती है। लेकिन ये मृदा एक्चुअली है क्या? तो देखिए, जो मृदा है वो मृदा बनती कैसे है? आप जानते हैं कि जो हमारी बेसिक रॉक्स होती हैं, बेसिक जो चट्टानें होती हैं, उन चट्टानों के विखंडन से ही क्या बनती है, मृदा बनती है। हालांकि ये बनने की जो प्रक्रिया है इनकी, इसमें से करोड़ों वर्ष लग जाते हैं, तब ये बिल्कुल कुछ इंच की मृदा बनती है। तो मृदा बहुत ही महत्वपूर्ण है और यही वो भाग है पूरी पृथ्वी का जिसमें से हम अन्न उगाते हैं और जिससे कि पूरा जो भी हमारे यहाँ पे जीवन है उन सबको भोजन मिलता है। तो मृदा क्या है कि ऐसा पिंड है या ऐसी परिच्छेदिका है जिससे कि आ, हम भोजन प्राप्त करते हैं और वो सारे प्राणियों के लिए बहुत ही उपयोगी है। मृदा जो होती है उसमें क्या है कि कुछ तो खनिज तत्व पाए जाते हैं और कुछ कार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं। तो खनिज तत्व का मतलब ये है कि जो खनिज होते हैं, जैसे लोहा हो गया है ना, तांबा हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, तो ये खनिज पदार्थों से और इसके साथ साथ में कार्बनिक पदार्थ। कार्बनिक पदार्थ क्या होते हैं? जीवांश होते हैं। जीवांश कैसे? जैसे मान लीजिए कि पेड़ों की पत्तियां गिरी तो वो क्या होंगी कि डिकम्पोज हो जाएंगी, सड़ जाएंगी। इसके बाद कई सारे जीव मरेंगे, वो सड़ जाएंगे और वो इस मिट्टी की ऊपरी परत में मिल जाएंगे। तो यही कहलाएगा हमारा जीवांश या फिर कार्बनिक पदार्थ। तो ये सारा कुछ मिट्टी में होता है।
मिट्टी जो होती हैं वो खनिज पदार्थों और जलवायु के हिसाब से अलग-अलग प्रकार की होती हैं। तो मिट्टी में खनिज पदार्थ है, उसके साथ साथ में जो जलवायु है अलग-अलग प्रदेशों की वो उसको क्या करती हैं, प्रभावित भी करती हैं। हालांकि एक ही प्रदेश में अलग-अलग तरह की मिट्टियां हो सकती हैं, जैसा कि हम यूपी के संदर्भ में भी इसको अभी देखेंगे। तो मिट्टियां अलग-अलग तरह की होंगी। तो मिट्टियों को हम यूपी में तीन प्रकार से मैनुअली बांटते हैं कि जो हमारा पूरा यूपी है उसमें से तीन तरह की मिट्टियां होंगी। इस अगर मैप में आप देखें साधारण सा, तो मैप का देखिए ये जो इधर वाला पोर्शन है, उत्तरी पोर्शन है, ये पोर्शन, तो ये पोर्शन अधिकांशतः क्या है कि पर्वतों की तलहटी है फ्रेंड्स। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ आप उत्तराखंड में चले जाइए, यहाँ आप नेपाल में चले जाइए, यहाँ और अगर इधर आते हैं आप तब यहाँ हिमाचल प्रदेश और यहाँ का प्रदेश देख लीजिए। तो ये सारे क्या हैं कि पर्वत की तलहटी से जुड़ा हुआ ये वाला अपना बेल्ट है पूरा। तो ये जो बेल्ट है, ये बेल्ट एक अलग तरह की मिट्टी का निर्माण करती है। इसके बाद में ये बीच का जो क्षेत्र है फ्रेंड्स, जो कि गंगा यमुना के बहाव का क्षेत्र है, मतलब गंगा यमुना इस क्षेत्र में बहती हैं। तो गंगा यमुना जो इस क्षेत्र में बहती हैं, जिसे हम कह सकते हैं कि ये मध्य मैदानी क्षेत्र है, तो एक ये मध्य मैदानी क्षेत्र अपना होगा। अच्छा, ये जो ऊपर वाला क्षेत्र है इसको हम डिटेल में अभी आगे और पढ़ेंगे। तो इसमें क्या देखेंगे कि इस वाले क्षेत्र में हम दो चीज़ें देखेंगे, एक तो देखेंगे भांवर वाला क्षेत्र और एक देखेंगे तराई वाला क्षेत्र। बीच वाला जो है हम देखेंगे ये मध्य की मिट्टियां होंगी। इसके बाद में हम जो नीचे का क्षेत्र देखेंगे, ये वाला दक्षिणी क्षेत्र देखेंगे, जिसमें हम देखेंगे कुछ पहाड़ी और पठारी तरह की मिट्टियां इस क्षेत्र में पाई जाती हैं। तो फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, इसको तीन भागों में अभी पढ़ने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें से पहला भाग जो है, पहला भाग क्या है कि ये भांवर एवं तराई का क्षेत्र है। देखिए भांवर क्षेत्र बना कैसे, आप जानते हैं कि जो पर्वत है और पर्वत के नीचे तलहटी है, तो जो भी नदियां हैं वो पर्वतों से निकलती हैं और पर्वतों से निकल के वो नीचे की ओर आती हैं। अगर विश्व भूगोल आप पढ़े होंगे तो आप जानते होंगे कि हमारा जो टेथिस सागर था, टेथिस सागर का मतलब ये है, देखिए हमारा शुरुआती जब हमारा ये जो भारत है इस रूप में नहीं था, तब भारत के उत्तरी क्षेत्र में जहाँ पर हमारा उत्तर प्रदेश है आज, यहाँ पर एक टेथिस सागर था। तो टेथिस सागर में क्या होता था कि ऊपर से और नीचे से, इन दोनों तरफ से नदियां बह के जाती थीं और इस क्षेत्र में क्या करती थी, वो अपना जमाव करती थी, डेल्टा का जमाव करती थी। फिर क्या हुआ कि जो अपना भारत है ये उत्तर पूर्व की ओर क्रमशः खिसका है, तो इसकी वजह से जो टेथिस सागर है वो भर गया है और टेथिस सागर भरने के बाद में ये नदियों का जो क्रम था भरने का वो पूरा होने के बाद में एक बड़ा सा क्षेत्र बन गया है, जो कि ये पूरा मैदानी क्षेत्र है। इसके बाद ये जो क्षेत्र बन गया तो इसी कारण से अगर एक आप टर्म अगर जानते हो कि ये जो ये भूसन्नति है, टेथिस सागर की भूसन्नति है, इसको हम नदियों का पालना भी कहते हैं, क्योंकि सारी नदियां यहाँ आके मिलती थी। अब देखिए ये जो भांवर और तराई क्षेत्र का है, तो ये भांवर और तराई क्षेत्र उसी से ऊपर से जुड़ा हुआ क्षेत्र है फ्रेंड्स। जैसे कि अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ से देखिए पर्वत है ऊपर से, तो पर्वतों से नदियां तेजी से बह के आएंगी। जब तेजी से यहाँ बह के आएंगी तो ये अपने साथ क्या लाती हैं कि बड़े बड़े पत्थर बहा लाती हैं तीव्र बहाव में। तो जब ये बड़े बड़े पत्थर बहा ले जाएंगी तो ये क्या करेंगी, इन क्षेत्रों में वही बड़े बड़े पत्थरों को छोड़ देंगी नदियां, ये हजारों साल करती रहेंगी ऐसे, ठीक है। तो इस क्षेत्र में क्या करेंगी कि जो भी बड़े बड़े पत्थर होंगे वहां पर इनको स्टोर कर देंगी। फिर आगे जब यहाँ पर ये बड़े बड़े पत्थर स्टोर हो जाएंगे तब नदियां यहाँ पे विलुप्त हो जाती हैं, इस क्षेत्र में नदियां फिर दिखाई नहीं देती हैं। हालांकि यहाँ चूंकि बड़े बड़े पत्थर ही होते हैं तो यहाँ पर कृषि करना फ्रेंड्स संभव नहीं हो पाता। फिर क्या होता है कि अगले चरण में नदियां इसमें से विलुप्त होके इस क्षेत्र में निकलती हैं नीचे यहाँ, और इस क्षेत्र को हम कहते हैं फ्रेंड्स तराई का क्षेत्र। तो हमने दो चीज़ देखी, यहाँ भावर का क्षेत्र होगा जहाँ पे ये बड़े बड़े बुलडोजर, बड़े बड़े पत्थर होंगे, बड़ी बड़ी चट्टानें नदियाँ लाएंगी और यहाँ इकट्ठा कर लेंगी, यहाँ ये नदियाँ विलीन हो जाएंगी, फिर ये इसके नीचे निकलेंगी यहाँ पर। इस क्षेत्र को हम कहते हैं तराई का क्षेत्र। तो जो तराई का क्षेत्र होगा ये बहुत ही दलदली क्षेत्र होगा, यहाँ पर मच्छरों की संख्या ज़्यादा होगी, हालांकि यहाँ पे मिट्टी महीन होगी और बालू भी होगी। ये क्षेत्र क्या है कि <clears throat> उपजाऊ होता है और यहाँ पर मुख्यतः गन्ना और धान की पैदावार अच्छी होती है। तो ये हमने देखा ऊपरी क्षेत्र, जिसमें से हमने देखा क्या भावर और तराई क्षेत्र। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगला देखते हैं, इसके बाद मध्य क्षेत्र। तो मध्य क्षेत्र में हमने बात की थी कि मध्य जो क्षेत्र है वो कौन सा क्षेत्र है कि जहां पर गंगा और यमुना दोनों नदियों का बहाव क्षेत्र है, उसे हम कह रहे हैं मध्य मैदानी क्षेत्र। मध्य मैदानी क्षेत्र में जो मिट्टियां हैं वो कैसे बनती हैं, वो बनती हैं कांप, मिट्टी, कीचड़, बालू, ये इनसे निर्मित होती हैं।
ये जो मिट्टियाँ हैं, इन क्षेत्र की मिट्टियों को हम जलोढ़ या कद्दारी मिट्टी भी कहते हैं, ठीक है। यहाँ की मिट्टियाँ उपजाऊ हैं और इसके साथ साथ में इन मिट्टियों में देखिए पोटास और चूना प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। फ्रेंड्स, अभी हम आगे एक बांगर क्षेत्र पढ़ेंगे इसमें, तो वहाँ पर हम ये आपको अभी बता रहे हैं कि बांगर जो क्षेत्र है वहाँ पर चूना ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। तो देखिए चूना और पोटास, ये दो चीज़ें पाई जाती हैं इस मध्य क्षेत्र में जो मिट्टियां हैं, जिनको हम जलोढ़ मिट्टियां कहते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ इसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी होती है तथा जीवांश की भी इसमें थोड़ा सा कमी होती है। तो फास्फोरस, नाइट्रोजन और जीवांश इसमें कम होता है और चूना प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, पोटास भी पाया जाता है। ये जो मिट्टियां हैं इनको हम मुख्यतः तो वैसे दो भागों में बांटते हैं, जिसमें हम बांगर और खादर पढ़ेंगे। इसके साथ इस क्षेत्र में कुछ और भी मिट्टियां पाई जाती हैं छोटे-छोटे क्षेत्रों में, उनको हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखिए पहली मिट्टी हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं इस क्षेत्र की, जिसे हम कह रहे हैं क्या, बांगर। देखिए बांगर क्षेत्र क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि नदियां, आप जानते हैं कि जो नदियां हैं वो हमेशा एक ही जगह से नहीं बहती हैं, वो अपना स्थान परिवर्तित करती रहती हैं। तो कुछ क्षेत्र ऐसे थे जहाँ पे बहुत पहले नदियों की स्थितियाँ थीं, लेकिन अब वो नदियाँ उस जगह ना होके दूसरी जगह में क्या हो गई हैं, विस्थापित हो गई हैं। तो जो पुराने जगह थे वहाँ पर अब बाढ़ का पानी नहीं पहुँच पाता है। तो इस क्षेत्र, वो मतलब वो क्षेत्र जहाँ पर बाढ़ का पानी नहीं पहुँच पाता है, उस क्षेत्र में जो मिट्टियाँ पाई जाती हैं उन्हें हम बांगर कहते हैं। इस क्षेत्र में चूना की मात्रा ज़्यादा होती है और बीच-बीच में ये चूना कैल्शियम कार्बोनेट के स्टोन पाए जाते हैं, छोटे-छोटे पत्थर पाए जाते हैं, जिन्हें फ्रेंड्स कंकड़ कहा जाता है। तो ये अगर मिट्टी को खोदा जाए तो ये वहाँ पर मिलते हैं हमें। ये जो मिट्टियाँ हैं ये चूँकि लंबे समय से इनका निर्माण हुआ है, इसलिए ये मिट्टियाँ गहरी हो और परिपक्व होती हैं, मतलब पूरी तरह से ये मिट्टियाँ परिपक्व हो चुकी होती हैं, इनका निर्माण अब नहीं हो रहा होता है। इनमें उर्वरा शक्ति कम पाई जाती है, क्योंकि इनमें निरंतर जब कृषि शुरुआती दौर से होती रही है तो इनकी जो उर्वरा शक्ति है वो कम हो गई है। तो अगर उर्वरा शक्ति कम है और हमें वहाँ पर कृषि मतलब करना है, वहाँ पर हमें खेती करना है, तो उसके लिए आवश्यक है कि हम खाद का प्रयोग ज़्यादा करेंगे, क्योंकि वो मिट्टी क्या है, उपजाऊ ज़्यादा नहीं है। तो इस क्षेत्र में यदि कृषि करनी है तो अधिक खाद दे के वहाँ पर कृषि की जाती है। जैसा कि मैंने बताया, चूना इसमें ज़्यादा होता है और नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी इसमें से पाई जाती है और पोटास अधिक मात्रा में यहाँ पे होता है। दूसरा जो मुख्य मिट्टी है इस क्षेत्र की, वो मिट्टी है खादर।
देखिए, खादर से मतलब ही है, थोड़ा सा अगर आप इसको सोच के देखें, खादर का मतलब ऐसा मिट्टी जिस जो खाद युक्त है, है ना। खाद युक्त मतलब वो कैसी होगी, कुछ उपजाऊ होगी। इस मिट्टी को हम कछारी या फिर नवीन जलोढ़ भी कहते हैं। और अगर हम पुराना जलोढ़ की बात करें तो बांगर, बांगर को पुराना जलोढ़ कहेंगे और इसको हम कहेंगे नवीन जलोढ़, और इसके साथ में इसको कहेंगे कछारी मिट्टी या फिर खादर मिट्टी। ओके, तो देखिए ये जो मिट्टियाँ हैं, ये मिट्टियाँ कहाँ पे निर्मित होती हैं? ये मिट्टियाँ उस जगह निर्मित होती हैं जहाँ पर हर स-, हर वर्ष, मतलब प्रत्येक समय, या फिर कह सकते हैं कि जब बाढ़ का समय होता है तब उस क्षेत्र में बाढ़ आती है। तो जब बाढ़ आएगी तो उस क्षेत्र में क्या होगा कि नवीन हो जाएगी मिट्टी, नई मिट्टी हो जाएगी। इस कारण वहाँ पर, अ, खाद की मात्रा या फिर उपजाऊपन वहाँ का ज़्यादा हो जाएगा। ये जो मिट्टियाँ होती हैं इनमें जल धारण करने की क्षमता अधिक होती है। इसके साथ इसमें देखिए चूना और पोटास और मैग्नीशियम इस क्षेत्र में अधिक पाया जाता है। और ये जो मिट्टियाँ होती हैं इन्हें हम सिल्ट बलुआ या फिर दोमट या फिर मटियार दोमट के नाम से भी जानते हैं। और इस क्षेत्र में फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी उपज होती है, बहुत ही अच्छी खेती होती है। जैसे हम अगर इस क्षेत्र की बात देखें तो हमारा जो यूपी का क्षेत्र है जिसमें से बहुत ही ज़्यादा गेहूँ हो गया है ना, चना हो गया, मटर हो गया, मसूर हो गया, कोई भी कुछ भी चीज़ें, धान बहुत मात्रा में इस क्षेत्र में होता है। तो ये सारी जो भी मिट्टियाँ हैं ये प्रत्येक फसल के उप-, उपयोग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब देखिए ये जो मध्य का क्षेत्र है जिसे हम देख रहे थे, इसमें से कुछ और मिट्टियाँ हम पढ़ते हैं। तो इसमें से पहली मिट्टियाँ हम मिट्टी इधर पर हम देख रहे हैं लवणी या क्षारीय मिट्टी। लवणीय मिट्टी का मतलब यह है कि ऐसी मिट्टी होगी जिसमें लवणों की मात्रा अधिक होगी। तो लवणों कौन-कौन से लवण हो सकते हैं उसमें, तो देखिए सोडियम, पोटेशियम, अ, अ, और ये जो कैल्शियम है इनके, अ, लवण इसमें से ज़्यादा होते हैं। तो सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम इनके लवण इन मिट्टियों में ज़्यादा होते हैं और इनका पीएच मान जो है वो क्या होता है, 8.5। देखिए क्षारीय कोई भी पदार्थ कब होगा, जब उसका पीएच मान 7 से ज़्यादा होगा। 7 क्या है कि न्यूट्रल है। जैसे हमारा जो जल है, जल का पीएच मान कितना है, 7 होता है। 7 के ऊपर जैसे ही हम जाते हैं तो वहाँ जो भी पदार्थ है वो उसकी प्रकृति क्षारीय होने लगती है और 7 से अगर नीचे जाते हैं तो अम्लीय होने लगती है। एक मज़े की बात यह है कि जो थोड़ा सा अम्लीय मिट्टी होती है वो ज़्यादा उपजाऊ होती है। अगर मिट्टी का जो पीएच मान है वो 6.5 के करीब है तो वो मिट्टी ज़्यादा उपजाऊ होगी। लेकिन जैसे मिट्टी क्षारीय होती जाती है तो वो मिट्टी क्या होती जाती है, ऊसर होती जाती है, कल्लर होती जाती है, तो वहाँ पे उपजाऊ ज़्यादा उपजाऊपन नहीं रह जाता है। तो ब-, अगर हम यूपी की बात करें तो यूपी में इस प्रकार की 10% मिट्टियाँ कैसी हो गई हैं, इस प्रकार की लवणीय मिट्टियाँ हो गई हैं।
यूपी में जो अब जिलों की बात करें कि लवणीय मिट्टियों का जो क्षेत्र है वो कौन-कौन सा है, तो इसमें से देखिए अलीगढ़ है, मैनपुरी है, कानपुर है, उन्नाव, एटा, रायबरेली, सुल्तानपुर, जौनपुर और प्रयागराज। प्रयागराज का कुछ क्षेत्र ही इसमें मैनुअली आता है। तो ये जो क्षेत्र है, ये क्षेत्र क्या है, लवणीय मिट्टी या क्षारीय मिट्टी के क्षेत्र हैं। ये क्षेत्र इसलिए भी हो गए हैं क्योंकि इन क्षेत्रों पे जो नहरें होती हैं उनसे पानी की सिंचाई ज़्यादा कर दी जाती है और जो नदियों का पानी होता है वो थोड़ा सा लवणीय होता है, उसमें से लवण की मात्रा होती है, तब वो ये जो मिट्टी है लवणीय होने लगती है। और इस मिट्टी के ऊपर मतलब चून, हम ये कह सकते हैं कि नमक की जैसी मात्रा भी दिखाई देने लगती है। ऐसी जो मिट्टियाँ होती हैं, देखिए मैंने अभी कहा था कि रेह, कल्लर है ना, बंजर, इन मिट्टियों के अलग और से नाम है। लवणीय मिट्टी के साथ साथ में यूपी में मरुस्थलीय मिट्टी भी पाई जाती है। तो मरुस्थलीय मिट्टी जो है वो मैनुअली पाई जाती है उत्तर प्रदेश का पश्चिमी क्षेत्र। उत्तर प्रदेश का जो पश्चिमी क्षेत्र है जिसमें से आगरा, मथुरा और अलीगढ़, इन क्षेत्रों में मरुस्थलीय मिट्टी पाई जाती है। जब हम आपको वर्षा बढ़ाएँगे इसमें से तो हम आपको बताएँगे कि जो पश्चिमी क्षेत्र है वहाँ पर बहुत ही कम वर्षा होती है और सबसे कम वर्षा होती है मथुरा में, यूपी में। तो ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ पे चूंकि वर्षा कम होती है तो यहाँ वनस्पतियाँ थोड़ी कम होंगी और इसके साथ साथ में यहाँ पर सूखे की जो प्रभावित दर है वो ज़्यादा होगी। तो सूखा जब ज़्यादा होगा तो यहाँ की जो चट्टानें हैं वो क्या होंगी कि आपस में विघटित हो जाएंगी और यहाँ पर जो रेत है उसकी मात्रा ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर मरुस्थलीकरण इसका हो जाता है। मरुस्थलीय जो मिट्टियाँ होती हैं उनमें से लवण और फास्फोरस की मात्रा अधिक होती है। काली मिट्टी देखते हैं तो यूपी का कुछ क्षेत्र ऐसा है जहाँ पे काली मिट्टी पाई जाती है। काली मिट्टी का जो क्षेत्र है वो मुख्यतः कौन सा है, बुंदेलखंड है। काली मिट्टी को दूसरा नाम क्या कहते हैं, रेगर कहते हैं। ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है फ्रेंड्स, रेगुर मिट्टी या फिर कपासीय मिट्टी या काली कपासीय मिट्टी, ये सब काली मिट्टी के ही रूप हैं। काली मिट्टी का जो मुख्यतः वैसे क्षेत्र है अपने पूरे देश में तो वो पाया जाता है महाराष्ट्र में, लेकिन कुछ क्षेत्र अपना जो बुंदेलखंड का क्षेत्र है वहाँ पर भी ये काली मिट्टियाँ पाई जाती हैं। ये मिट्टियाँ इनका एक नाम और भी है जिन्हें कहा जाता है कि स्वतः जुताई वाली मिट्टियाँ। क्यों? क्योंकि जब ये सूखती हैं, जैसे मान लीजिए पहले गीली हो गई, फिर ये जब सूखेंगी तो इनमें बड़ी बड़ी दरारें पड़ जाती हैं, तो कहते हैं ये स्वतः जुताई वाली मिट्टी होती हैं। खैर, तो देखिए हम दो चीज़ों को देख लिए, एक तो ऊपर वाला बेल्ट देख लिए है ना, भावर और तराई वाला, एक मध्य वाला बेल्ट देख लिए। अब हम देखते हैं दक्षिण वाला बेल्ट। तो दक्षिण वाले बेल्ट में किस किस तरह की मिट्टियां पाई जाती हैं, और उसमें से कौन कौन से ज़िले हैं। तो देखिए जो नीचे वाले ज़िले होंगे वो सारे इस क्षेत्र में आएंगे, जैसे ललितपुर, झांसी, जालौन, हमीरपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट और दक्षिण प्रयागराज, है ना, प्रयागराज या इलाहाबाद का जो दक्षिणी क्षेत्र है वो इस क्षेत्र में पाया जाता है। इसके साथ साथ में सोनभद्र, इन क्षेत्रों में जो मिट्टियां पाई जाती हैं फ्रेंड्स वो हैं दक्षिण की पहा-, जो पठारी या, या पहाड़ी प्रदेश है, ये पहाड़ी क्षेत्र हैं, वो मिट्टियाँ। यहाँ की मिट्टियाँ देखिए एक तो सूखी होंगी, है ना, कुछ लाल कलर की होंगी और ये इफेक्टेड होंगी पठारी क्षेत्रों से। इन मिट्टियों के जो नाम हैं वो कुछ इस तरह से हैं। देखिए इनमें से जैसे मुख्यतः लाल मृदा मिट्टी, परवा या पड़वा, मार या माड़, राकर या राकड़ या फिर भोटा। तो इस प्रकार की जो मिट्टियां हैं वो इस क्षेत्र में फ्रेंड्स पाई जाती हैं। इसके साथ अब देखिए हम देखते हैं मृदा अपरदन। एक चीज़ और इसमें से थोड़ा हम जान लेते हैं कि देखिए ये जो मिट्टियां होती हैं ये बहुत ज़्यादा उपजाऊ नहीं होती हैं। इनमें से जब सिंचाई ज़्यादा कर ली जाती है तो सिंचाई और उर्वरक देने के बाद हम इनमें से क्या कर सकते हैं कि मृदा से कुछ उपजाऊ फसलें उगा सकते हैं। और देखिए ये जो मार मड़वा जो ये है ये कहाँ पाया जाता है, जो हमीरपुर क्षेत्र है, इसके साथ जो बांदा क्षेत्र है, है इससे जो जुड़ा हुआ जो बेल्ट है महोबा क्षेत्र है थोड़ा सा, ये उधर पे ये मिट्टियाँ पाई जाती हैं। और देखिए ये जो लाल मृदा है, लाल मृदा क्यों होती है, क्योंकि इसमें से आयरन जो होता है, आयरन और आयरन ऑक्साइड ज़्यादा पाए जाते हैं। राकड़ मिट्टी थोड़ा सा काली मिट्टी होती है और इसमें मतलब अगर सिंचाई करें और उर्वरक दें तो खेती की जा सकती है थोड़ा सा। अब देखिए मृदा अपरदन देख लेते हैं। मृदा अपरदन क्या है, अगर इसको साधारण सा हम जानें तो मृदा का कटना, बहना, एक जगह से दूसरी जगह के लिए चला जाना, ये कहलाता है मृदा अपरदन। तो मृदा अपरदन में मिट्टियां एक जगह से दूसरी जगह बह के चली जाती हैं, जिससे कि अभी हमने शुरुआती देखिए बात की थी कि मृदा की ऊपरी परत बनने में हजारों साल लग जाते हैं, करोड़ों साल लग जाते हैं, और अगर ये मृदा बह जाए तब आप सोच सकते हैं कि ये कितनी कीमती चीज़ बह गई। तो मृदा जो है वो उसका कटान जब हो जाता है, एक जगह से बह के चली जाती है या हवा के द्वारा उड़ के चली जाती है, तब उसे हम कहते हैं मृदा अपरदन। मृदा अपरदन के मुख्यतः दो कारण हैं, एक तो जल द्वारा है और एक है वायु द्वारा। अब जल द्वारा जो हम अपरदन देखते हैं, इसमें से भी देखिए कई तरह के अपरदन हुआ करते हैं, जिसमें से एक होता है परत अपरदन। परत का अपरदन का ये मतलब है कि जैसे मान लीजिए कि एक कोई खेत है, इस खेत में क्या हुई कि बरसात तेजी से हुई और अगर इस खेत में मेड़बंदी नहीं की गई है अच्छी, या फिर इस खेत की ढलान जो है वो ज़्यादा है, तब क्या होगा कि वर्षा के साथ में ऊपर ऊपर की जो मिट्टी है ये क्या होगी, बह जाएगी। और ये ऊपरी मिट्टी में ही हम कृषि करते हैं फ्रेंड्स, इसलिए जब ये ऊपरी जो मिट्टी है जो उपजाऊ थी ये बह जाएगी, तब क्या होगा, वो परत अपरदन कहलाएगा। और फ्रेंड्स इसे किसान की मौत भी कहते हैं। ये अपरदन इतना खतरनाक है कि पता भी नहीं चलता है और उपजाऊ मिट्टी ऊपर से गायब हो जाती है। तब इसलिए ये बहुत ही आवश्यक है कि खेतों को कम खाली छोड़ा जाए और इसके साथ साथ में हम उसमें मेड़ बना के रखें। दूसरी चीज़, अगर हमारा जो क्षेत्र है, खेत है, अगर वो ढलान वाला है, तब यहाँ पर हम जो जुताई करें वो इस तरह करें, इसको समोच्चीय जुताई भी बोलते हैं, समोच्चरी। तो इस तरह की जुताई करें। अगर ढलान ऐसी है तो जुताई ऐसी की जाए, ठीक है, जिससे कि जो क्षेत्र है वो इतना ज़्यादा प्रभावित ना हो सके। एक अपरदन और है इसमें से जल में, जिसे हम कहते हैं अवनालिका अपरदन। अवनालिका अपरदन कैसा होता है, जैसे मान लीजिए ये एक खेत है, ठीक है, अब ये क्षेत्र का ऐसे मान लीजिए थोड़ा सा ढला, इसका ढाल है, ऊपर से नीचे की ओर ढाल है इसका। अब वर्षा हुई तो वर्षा होने के बाद में क्या होगा कि इसी खेत में छोटी-छोटी नलिकाएं बन जाएंगी, पानी और ऐसे ऐसे बहेगा। अगर इस क्षेत्र में मान लीजिए हमने ध्यान नहीं दिया और कंटिन्यू वर्षा लगातार हो रही होती रही, तो पहले ये छोटी नलिकाएं बनेंगी, फिर और बड़ी नलिकाएं बनेंगी, फिर और बड़ी नलिकाएं बन जाएंगी। तो इस प्रकार से इस क्षेत्र की जो मिट्टी है उपजाऊ, वो पूरी की पूरी क्या होगी, एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरित कर जाएगी और बह जाएगी। उत्तर प्रदेश का जो पश्चिमी क्षेत्र है, ये क्षेत्र इससे ज़्यादा प्रभावित है। हमारी देखिए ये जो चंबल नदी है, यमुना की सहायक नदी है, तो चंबल और यमुना इन दोनों नदियों का जो क्षेत्र है वो इससे बहुत ही ज़्यादा ग्रसित है। मध्य प्रदेश का जो मुरैना क्षेत्र है और ये वाला जो क्षेत्र है वो इससे ज़्यादा ग्रसित है। और अगर यूपी की बात करें तो यूपी में इटावा जो जिला है हमारा, वो इस अपरदन से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित है फ्रेंड्स। अगला अपरदन का देखिए कारक है क्या, वायु। तो हमने दो कारक देख रखे हैं, क्या, एक तो अपना जल है और दूसरा वायु है। तो वायु अपरदन देखिए कैसा होता है। वायु के साथ मिट्टी का बह जाना वायु अपरदन कहलाएगा। वायु अपरदन जो होता है वो उत्तर प्रदेश में पश्चिमी क्षेत्र में ज़्यादा होता है, जिसमें से आगरा, मथुरा और इटावा, ये वाला जो क्षेत्र है वो वायु अपरदन से ज़्यादा प्रभावित होता है। देखिए इसमें से ये जो मैं आपको पश्चिम पूरब ये सब बता रहा हूँ, ये सब मैंने पहले वीडियो में आपको काफ़ी अच्छे से बता रखा है फ्रेंड्स, है ना, मैप से अच्छे से। तो उसको आप देख लेंगे तो ये जो चीज़ें हैं थोड़ा सा आपको और भी सिंपल हो जाएंगी। हालांकि मैंने पहले ही थोड़ा सा मैप आपको दिखाया था। तो देखिए ये जो वायु अपरदन है, वायु अपरदन इस क्षेत्र में ज़्यादा होता है। वायु अपरदन में इसलिए इस क्षेत्र में इसलिए भी ज़्यादा होता है क्योंकि यहाँ पे वर्षा कम होती है, तो बालुई मिट्टी हो जाती है, वो एक जगह से बह के दूसरी जगह चली जाती है। तो इस प्रकार से हमने देखा फ्रेंड्स आज इस वीडियो में यूपी में जो मिट्टियां हैं वो, और इसके साथ उसके जो अपरदन हो रहा है, ये अपरदन, वो हमने चीज़ें इसमें से देखी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर इस वीडियो से आपको जानकारी मिली हो फ्रेंड्स तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा ताकि उनको भी हेल्प हो सके। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आपने फ्रेंड्स इस वीडियो को ध्यान से सुना, इसका मैं बहुत बहुत आभारी हूँ। Thank you for watching.